हेलो दोस्तों, नमस्ते, सुप्रभात, जय Shri Krishna, Radhe Radhe, my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का भी जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ, आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की। तो आज सुबह सुबह आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं और उनका मूड कैसा है, उनकी फीलिंग्स, उनकी ट्रू इंटेंशन क्या है आपको लेकर, तो उनका एक्शन क्या होगा और उनके लाइफ में क्या कुछ चल रहा है, वो क्या आपको मैसेज देना चाहते हैं, <clears throat> उनका सोल, उनका माइंड, उनका स्पिरिट, उनकी अंतरात्मा आपसे क्या कहना चाहती है। तो चलिए पहले मैं देखती हूँ आपके पार्टनर के फीलिंग्स क्या है और मैसेज क्या है। तो बिल्कुल रिलैक्स हो जाइए और अपने पर्सन के बारे में यहाँ सोचना है, इंटेंशन सही रखना है और रिलैक्स रहना है। कलेक्टिव रीडिंग है बाबू, सारे साइन के लोग देख सकते हैं, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए है। तो वीडियो को ध्यान से सुनना है और जितना एनर्जी की रेजोनेट करता है बाबू उतना लेना है और बाकी को जाने देना है। चलिए relax relax relax. All archangel Divya Shakti guide करें, archangel Michael, archangel Uriel, archangel Gabriel. Radhe Krishna Radhe Krishna Radhe Krishna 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 Radhe Krishna. Spirit का स्टैंडर्ड मास्टर ऑल आर्केंजल दिव्य शक्ति गाइड करें। हे प्रभु, हे कृष्ण, हे गोविंद, जय शनिदेव, <clears throat> जय महाकाल, हर हर महादेव, जय बाबा बजरंग बली, जय श्री राम सीताराम, जय हनुमान। क्या मैसेज देना चाहते हैं मेरे व्यूवर्स के पार्टनर्स आज सुबह सुबह, उनके दिल में क्या कुछ चल रहा है, मेरे व्यूवर्स को क्या कहना चाहते हैं। इतना मैं चाहूं तुझे, कोई किसी को न चाहे। कल रात से ये चैनल सॉन्ग आ रहा है बार बार, ठीक है। तू भी मुझसे प्यार करे, काश वो दिन भी आए। जस्ट गाइड करें, क्या मैसेज देना चाहते हैं आपके पार्टनर, मेरे व्यूवर्स को क्या मैसेज देना चाहते हैं। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्केंजल दिव्य शक्ति गाइड करें। हे प्रभु, हे कृष्ण, हे Govind, be strong and fighting. Bottom the deck से है बी स्ट्रॉन्ग फाइटिंग।
पहला कार्ड था you are my soulmate, seven chakras, I am fine, play <clears throat> I am sorry, please forgive me, I love you and thank you, romance, parents issue, <clears throat> I want you and I need you, I love you, believe me, I like you, I love you, I love you, I love you, I like you. क्या बात बात है? I want you and I need you. Waiting energy, जो तू मेरा हमदर्द है, you are my angel, I miss you every day, financial issue, I miss you your voice, stress decision. हम्म तो ये तो मैं कुछ दिनों से देख रही हूँ, बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर लगातार कम्युनिकेशन करने की कोशिश कर रहे हैं, बात करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं सिचुएशन को बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं। देखा जाए बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर कहना चाहते हैं कि आप उनके सोलमेट हो। देखिए स्ट्रेस तो ले रहे हैं नो डाउट, लेकिन यहाँ पे चाहत भी है, ठीक है, चाहत भी है, प्यार भी है और यहाँ पे अट्रैक्शन भी है। अब देखा जाए मेरे व्यूअर्स जी, यहाँ पे आपके पार्टनर की जो ज़रूरत है वो आपका प्यार है, आपका साथ है। शायद मेरे बहुत सारे व्यूअर्स आप उन पर बिल्कुल विश्वास नहीं कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि आपके पर्सन खुलकर आपको क्लियरिटी नहीं दे पा रहे हैं, या फिर उन्होंने आपसे खुलकर कुछ कह दिया हो, या फिर आपने उन्हें ब्लॉक करके रखा है अपने लाइफ में। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मेरे व्यूवर्स ने अपने आप को रोक कर रखा हुआ है, ये भी एनर्जी है, क्योंकि आपके पर्सन भी कहना चाहते हैं I love you believe me, ठीक है। स्ट्रेस डिसीजन, और यू आर माई एंजल. तो आपके पार्टनर जो कहना चाहते हैं, सच मानो तो यहाँ पे आप उनके हमदर्द हो। अब हमदर्द किसे कहा जाता है? जो उनके प्रॉब्लम्स को, स्ट्रेस को, उनके सारे परेशानी को हिल करते हैं, ठीक है। अब ये पर्सन को ऐसा लग रहा है कि भाई आप ही तो इनकी एंजल हो, आप ही तो इनके सोलमेट हो। देखिए इस एनर्जी में देखा जाए तो आपको बहुत हद तक, मतलब कहा जाए बहुत हद तक क्या, हद की हद तक ये पर्सन आपको प्यार करते हैं, ऐसा वो कहना चाहते हैं। लेकिन शायद इन्होंने आपको स्ट्रेस दिया हो, आपको ट्रिगर किया हो, आपके विश्वास को तोड़ा हो, या फिर इन्होंने आपको कमिटमेंट ना दी हो, मैरिज और आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ना उठाई हो। अगर आप दोनों एक साथ हो या मैरिड हो तो हो सकता है फिजिकल लेवल पर भी डिस्टेंस हो सकता है, या फिर हो सकता है कि <clears throat> इसमें पेरेंट्स इशू भी आ रहे हैं। लेकिन इस पर्सन के थॉट्स, इनके मैसेज कह रहे हैं कि ये पर्सन आगे बढ़ना चाहते हैं, उनकी विश है आपके साथ आगे बढ़ना। ये पर्सन आपके लिए फाइट भी करेंगे, ऐसा नहीं है आने वाले टाइम में ये पर्सन आपके लिए फाइट भी करेंगे, लेकिन ये अभी इस वक्त ये पर्सन अपने आप को पूरा करना चाहते हैं आपसे मिलकर, न्यू बिगनिंग चाहते हैं, खुशी चाहते हैं, आपका प्यार, आपका साथ चाहते हैं। यहाँ पे दिख रहा है डियर, चेंजेस तो आ रहा है, एक्शन भी ले सकते हैं बहुत जल्द। हो सकता है कि आपके रिश्ते में हमेशा इनबैलेंस वाली एनर्जी होती हो, लेकिन ये पर्सन अपनी पावर में आ सकते हैं, क्योंकि इस पर्सन को आपकी सख्त ज़रूरत है। यानी कि आप समझ रहे हो, थक चुके हैं ये पर्सन और उन्हें आपका प्यार चाहिए, क्योंकि जो तू मेरा हमदर्द है, you are my angel, I miss you every day. देखिए यहाँ पे आपके पर्सन बहुत कोशिश कर रहे हैं कि आप उन पर विश्वास कीजिए। I like you. शायद आप उन्हें माफ़ नहीं कर पा रहे हो। रीजंस कुछ भी हो सकते हैं, रीजंस कास्ट भी हो सकते हैं, फैमिली इशू हो सकते हैं, एज गैप हो सकते हैं, मैरिड हो सकते हैं, या करियर इशू हो सकती है, या लाइफ में कुछ और भी प्रॉब्लम्स होती हैं जो आपसे शेयर नहीं करते।
तो ये पर्सन को शायद आप माफ़ नहीं कर रहे हो या उन्हें मौका आप नहीं दे रहे हो, या फिर अपने आप को रोका है, या फिर आपने ब्लॉक किया है, या अपने एनर्जी को आप बैलेंस्ड कर रहे हो, लेकिन आप यहाँ सच हो। Romance, I want you and I need you. ये पर्सन आपके साथ रोमांस करना चाहते हैं, फिजिकल लेवल पर आपसे जुड़ना चाहते हैं, ये आपसे मिलना चाहते हैं। रही बात फ्यूचर की, मैरिज की, कमिटमेंट की, तो ये पर्सन आपको कह सकते हैं लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रही है, स्ट्रगल चल रहे हैं, तकलीफें हो रही है, फाइनेंस को लेकर प्रॉब्लम्स हो रही है, तो ये आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी इस वक्त अगर नहीं उठा पा रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आने वाले टाइम में ये नहीं उठाएँगे, ये उठाएँगे। क्योंकि आपको ये पर्सन कहना चाहते हैं आने वाले टाइम में ये सबसे ये फाइट भी करेंगे। अगर पेरेंट्स इशू भी आ रहे हैं तो ये आपके लिए फाइट भी करेंगे। तो कुछ व्यूअर्स मुझे लग रहा है कि आप प्यार करते हो लेकिन इन्हें शो नहीं कर रहे हो कि आप इनमें इंटरेस्टेड हो, लेकिन आप यहाँ फील कर रहे हो, या इन्होंने आपको हट किया है, या इन्होंने स्ट्रॉन्ग डिसीजन नहीं लिया है, या इशू पेरेंट्स कमिटमेंट मैरिज को लेकर है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन आपके पर्सन आपसे जुदा नहीं रह सकते। उन्हें ऐसा लग रहा है कि आप इस रिश्ते में इंटरेस्टेड नहीं हो, लेकिन दरअसल आपको प्यार है, क्लियरिटी नहीं मिल रही है और आप इमोशंस को, प्यार को शो नहीं कर रहे हो। क्योंकि अगर वो डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, आपकी तरफ एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप चाहते हो चीज़ें सही करना, तो कहीं आप अपने आत्मसम्मान से भी जुड़ रहे हो। तभी तो ये बंदा गिर गिरा रहा है, ये बंदी गिर गिरा रही है। देखिए, कुछ परेशानियां, कुछ मजबूरी तो है, लेकिन उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि सिचुएशन को कैसे बैलेंस किया जाए। लेकिन बी स्ट्रांग, आपके अंदर काफ़ी पावर है और इसलिए आपको ये क्यों कह रहे you are my angel, जो तू मेरा हमदर्द है, क्योंकि उन्हें आपकी सपोर्ट की ज़रूरत होती है। ये आपके बगैर कुछ भी नहीं कर सकते। इस पर्सन को आपके प्यार की, सपोर्ट की, केयर की और बहुत सारे प्यार की ज़रूरत फील हो रही है।
लेकिन इनके अंदर देखा जाए तो बहुत कॉन्फिडेंस मैं नहीं देख रही हूँ। ठीक है? बहुत कॉन्फिडेंस नहीं है, बस प्यार अट्रैक्शन ज़रूर है। लेकिन स्ट्रेस ले रहे हैं क्योंकि इन्हें इस वक्त डिसीज़न तो लेना है, बट डिसीज़न लेने के लिए इन्हें बहुत से फाइट करने होंगे, क्योंकि यहाँ पे पेरेंट्स इशू भी आ रहे हैं। कुछ आप लोग के स्पाइन में कुछ प्रॉब्लम हो सकते हैं, सेवन चक्रा में प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, बट ये पर्सन कहना चाहते हैं कि आप किसी पे विश्वास करें या ना करें, आप उन पर विश्वास कर सकते हो कि वो आपसे प्यार करते हैं, वो आपके साथ बेहद खुश है। कुछ व्यूअर्स आपकी आवाज़ सुने हुए काफ़ी टाइम हो चुका है। कल भी मैसेज में यही आता, दो तीन दिन से लगातार कोई बंदा या बंदी आपको स्पाई कर रहा है, नज़र रख रहा है, आपके बारे में जानना चाहता है, आपकी आवाज़ को सुनना चाहता है। ये अदर नंबर से भी हो सकता है, लेकिन उन्हें आपकी आवाज़ सुननी है, क्योंकि हीलिंग प्रोसेस है आपकी आवाज़ में। एक आवाज़ से भी उनके लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आ सकते हैं अगर आपकी एक आवाज़ सुन ली जाए तो। आपके पार्टनर कहना चाहते हैं I miss you, your voice. तो इन्हें ये चाहते हैं कि आप उनकी हेल्प करें, कुछ फाइनेंशियली भी, मेंटली भी और फिजिकली भी। देखिए आप स्ट्रांग हो और ये कहना चाहते हैं कि आप स्ट्रांग रहिए। पेरेंट्स प्रॉब्लम्स हो या कोई और प्रॉब्लम्स हो, थोड़ा पेशेंस और वेट कीजिए। वेटिंग एनर्जी भी है। ये आपके साथ गलत नहीं करेंगे क्योंकि आपके बगैर ज़िंदगी अधूरी है। जब इस सिचुएशन में इतने सारे हडल्स प्रॉब्लम्स देख रहे हैं, आने वाले टाइम में क्या हो सकता है? तो ये पर्सन आपको विश्वास दिलाना चाहते हैं कि आप इन पर विश्वास कीजिए कि आपसे ये बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, सबसे ज़्यादा वो आपसे ही प्यार करते हैं। Believe me, I love you, I like you. मैं भी स्ट्रेस लेता हूँ, लेती हूँ, आपको लेकर ओवर थिंकिंग भी है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आप एक दूसरे के दिलो दिमाग से नहीं निकाल पा रहे हो और ना ही आप लोगों को क्लियरिटी मिल पा रही है। लेकिन आपके पार्टनर में भी ये घुटन वाली एनर्जी है।
लेकिन मुझे लगता है कुछ व्यूअर्स आपके लाइफ में भी कुछ ऐसी एनर्जी है जहाँ आप रहते हो, कुछ व्यूअर्स की ऐसी वाइब्स है कि आपके पार्टनर आपके बारे में काफ़ी डीपली सोचते हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि आपके साथ जस्टिस हो। कुछ व्यूअर्स आप अपने लाइफ में घुटन वाली ज़िंदगी जीते हो, दो राह पे भी चलते हो, कुछ दो राह भी हो सकती है, लेकिन आपके पर्सन को पता है कि आप भी सोते नहीं हो, आप भी घुटन की ज़िंदगी जीते हो। कभी-कभी आपके पार्टनर भी आपकी भावनाओं को फील करते हैं, समझते भी हैं, लेकिन खुलकर एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं। इसलिए आपको कहना चाहते हैं कि आप स्ट्रांग रहिए, आने वाले टाइम में सब कुछ बेहतर होगा। तो मुश्किलें हैं और हर बात पर आप लोग में फाइटिंग होती है, ये भी कहीं ना कहीं एनर्जी में ब्लॉकेज है। आप दोनों के रिलेशनशिप में कुछ ना कुछ ब्लॉकेज आ रहा है, चाहे वो पेरेंट्स हो, करियर हो, फाइनेंस हो, हेल्थ इशू हो, कोई भी हो, प्रॉब्लम्स आ रही है, प्रॉब्लम्स है, लेकिन आपके पार्टनर फाइट कर रहे हैं, चाहे ये फाइट पेरेंट्स से कर रहे हैं, थर्ड पार्टी से कर रहे हैं, करियर से कर रहे हैं, लॉसेस फाइनेंस की वजह से ये फाइट कर रहे हैं, खुद को भी ट्रिगर कर रहे हैं। जब भी बात आपसे होती है तो आपसे भी फाइटिंग हो ही जाती है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा ये पर्सन खुद को ट्रिगर कर रहे हैं। उन्हें आपकी तरफ आना है, आपके करीब आना है, और ये चाहते कि आप उन्हें माफ़ कीजिए। इनका सोल, इनका माइंड, मतलब ये पर्सन जो है ना, ये आपसे खुलकर कहे या ना कहे, लेकिन इनकी रूह कह रही है कि आप उन्हें माफ़ कर दें। I am sorry, please forgive me, I love you, thank you. तो आज की एनर्जी में बहुत सारे व्यूअर्स आई लव यू की एनर्जी बहुत है, I like you की एनर्जी है, सॉरी फॉरगिवनेस की, फॉरगिवनेस की एनर्जी है, और कुछ के लिए पेरेंट्स इशू हैं जो नहीं चाहते हैं आप दोनों एक हों, और सिचुएशन करियर फाइनेंस का हो सकता है। तो यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आपको कह रहे हैं थोड़ा तुम्हें पेशेंस और वेट करना होगा, आने वाले टाइम में ये डिसीजन लेंगे, लेकिन ये लेंगे। मैं भी खुश नहीं हूँ, वो भी खुश नहीं, लेकिन रोमांस, प्यार, चाहत, अट्रैक्शन। यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके फीलिंग्स को समझ रहे हैं, आपकी आवाज़ बहुत दिन हो गए सुने हुए। तो देखिए हो सकता है कि वेटिंग एनर्जी में कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर प्यार तो करते हैं, लेकिन आपको एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। छुप कर नज़र रखना, आपकी आवाज़ को सुनना, आप पर नज़र रखना, जानकारी लेना, ये मेरे कुछ व्यूअर्स के साथ हो रहा है, लेकिन वेटिंग एनर्जी में आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर फाइनेंशियली भी आपसे मदद लेना चाहते हैं, यहाँ पे फिजिकली भी और मेंटली भी, क्योंकि यू आर माई एंजल और जो तू मेरा हमदर्द है। ठीक है, तो आप उस तरह के एंजल हो कि सारे प्रॉब्लम्स को हील कर देते हो।
तो देखिए, दोनों को ही प्यार है, दोनों को ही डर है, दोनों को ही एक दूसरे के लिए फिक्र है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऑब्स्टिकल भी है। तो कुछ व्यूअर्स यहाँ पे आपके पार्टनर आपसे सपोर्ट भी लेना चाहते हैं, ठीक है। तो कुछ व्यूअर्स आप चक्रास पे काम कीजिए, मेडिटेशन कीजिए। आपके पार्टनर माफ़ी मांगना चाह रहे हैं, रोमांस है, प्यार है, चाहते हो तो यहाँ पे स्ट्रांग एनर्जी है कि थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा, तब जाकर आपको क्लियरिटी देंगे। फाइट मत कीजिए, फाइटिंग से हमेशा आप लोग के रिश्ते खराब होते हैं, ठीक है। <clears throat> तो इसलिए फाइट मत कीजिए। <clears throat> तो आपके पार्टनर का मैसेज है, सोसाइटी, समाज, family responsibility, third party, parents issue, बहुत सारे हडल्स हैं आप दोनों के बीच में। राम सिया राम सिया राम जय जय राम राम सिया राम सिया राम जय जय राम। मंगल भवन या मंगल हारी। देखिए क्या मूड है, फीलिंग्स क्या है, कंट्रोल। अपने आप पे भी बहुत सारे व्यूअर्स आप कंट्रोल कर रहे हो, इंटीग्रेशन, आप एक दूसरे से जुदा हो ही नहीं सकते, ठीक है। स्लोइंग डाउन, डिसीजन धीरे है बाबू, ठीक है। वेटिंग एनर्जी भी आई है, द लवर्स। देखिए डिसीजन थोड़ा स्लो है बट लेंगे, ठीक है। आपसे मिलेंगे, सेलिब्रेट भी करेंगे। कहा ना रोमांस, प्यार सब कुछ फील हो रहा है इस पर्सन को। सक्सेस, बहुत सारे viewers six number and success, ठीक है। पॉसिबिलिटीज, चेंजेस, सक्सेस दिख रहा है। देखिए सक्सेस तो है नो डाउट, बट यहाँ पे रीयूनियन के चांसेस दिख रहे हैं, लेकिन डिसीजन थोड़ा स्लो है बाबू, ठीक है ना। और कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर हो सकता है <clears throat> आप हो सकता है कुछ प्रॉब्लम्स चल रही है उनके लाइफ में, सक्सेस को लेकर, लाइफ को लेकर, खुशियां को लेकर, मैरिज को लेकर, कमिटमेंट को लेकर। तो देखिए कुछ इशू है, उसमें भी ऑब्स्टिकल आ रहे हैं, ठीक है। और ये पर्सन आपको वेट भी करा रहे हैं, तो कुछ वर्ष मुझे लग रहा है कि आपको वेट करना पड़ सकता है।
ठीक है? कंट्रोल, इंटीग्रेशन, रीयूनियन के चांसेस हैं, लेकिन डिसीजन थोड़ा स्लो है, बट सक्सेस है, रिश्ते में सक्सेस है, नो डाउट। इतने सारे कार्ड्स, किंग ऑफ कप्स। कंट्रोल, कंट्रोल, जजमेंट। भाई उनको खुद बेताबी है कि मुझे डिसीजन लेना है, अब क्या चाहिए। द हैंडमैन, क्या करूं, चीज़ें सही नहीं हो रही है, कुछ गलत फहमियां भी है, चीज़ें छुपाई भी जा रही है। तो कहा ना कुछ वर्ष स्लो है यहाँ पे बाबू। अगर मैं कैसे बोलूँ, मैं इस कार्ड को आपको गाइड करने वाली हूँ। अगर आपके साथ धोखा और चीट हो रहा है तो मैं आपके लिए एक कार्ड निकालूंगी, ठीक है। लास्ट में एक कार्ड निकालूंगी क्योंकि स्लोइंग डाउन है, सेवन ऑफ सोर्स है, तो यहाँ पे कुछ वर्ष आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि वेटिंग एनर्जी भी आई है, चाहे वो मैरिज हो, कमिटमेंट हो या रीयूनियन हो या सेलिब्रेशन हो। यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके साथ धोखे भी हो रहे हैं, ठीक है, कुछ चीज़ें छुपाई जा रही हैं। यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर के लाइफ में थर्ड पार्टी इशू है, जहाँ आपके पार्टनर आपको छोड़कर किसी और के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ कुछ व्यूअर्स आपके साथ चीटिंग हो रही है, धोखा हो रहा है, लेकिन घबराइए नहीं क्योंकि आपका कनेक्शन डिवाइन का है, ठीक है। लेकिन स्लोइंग डाउन है, लेकिन सक्सेस मिलेगा। यहाँ पे आपको खुद पर कंट्रोल करना है, कंट्रोल की एनर्जी है। ये मेरे कुछ व्यूअर्स के साथ हो रहा है कि आपके पार्टनर आपके साथ चीट कर रहे हैं, धोखा कर रहे हैं, थर्ड पार्टी के साथ सेलिब्रेट करें, एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन मैं इतना आपको कह देती हूँ कि आपको कंट्रोल करना है, जजमेंट होगा, डिसीजन होगा, क्योंकि आपका कनेक्शन यूं ही नहीं है, ठीक है। आपका कनेक्शन डिवाइन की तरफ से मिला है, तो थोड़ा व्यूअर्स जी कंट्रोल कीजिएगा जिनके साथ धोखा हो रहा है। यहाँ पे धोखा मिल रहा है आपको, धोखा, स्लोइंग डाउन। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर स्लो हैं क्योंकि वो आपके साथ इस वक्त चीट कर रहे हैं, लेकिन पेशेंस रखिए, कंट्रोल करिए, आपके साथ सक्सेस होगा, आपके साथ न्याय होगा, ठीक है। ये पर्सन, जो भी पर्सन है जिसने आपको धोखा और चीट दिया है, वो आने वाले टाइम में इनके लाइफ में ऐसा टावर आएगा कि ये गिर गिरा कर आपसे माफ़ी मांगेंगे। तो यहाँ पे कुछ कार्ड्स में व्यूवर जी, आपके पार्टनर जिनसे आप प्यार करते हो, ये आपको धोखा दे रहे हैं। ये कुछ व्यूवर्स की एनर्जी है, सबकी नहीं है। और ये जो जिस एनर्जी में है, उनके पार्टनर हो सकता है कि आपसे बातचीत ना भी करते हों, ठीक है? दोस्तों के साथ सेलिब्रेट करते हैं, एंजॉय करते हैं और आपको जेलसी फील कराते हैं, या किसी प्रकार के आप आप अपना फोटो किसी तरह का ये सोशल मीडिया पर भी डालते हैं या डीपी स्टेटस में लगाते हैं। लेकिन यहाँ पे व्यूअर जी, जो आपको धोखा और चीट कर रहा है, इस कार्ड को मैं क्लियर लास्ट में करूंगी। Seven of swords slowing down, जो धोखा दे रहे, एक कार्ड मैं निकालूंगी इस एनर्जी के लिए, ठीक है? मैं लिख के कहती हूँ कि ये पर्सन थोड़ा सा आप कंट्रोल कीजिएगा, ठीक है? इस पर्सन की वजह से आपके लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, लेकिन ये धोखा और चीट कर रहा है तो आप घबराइए नहीं, ये कहीं नहीं जाएगा, कहीं नहीं जाएगी। आज फन मस्ती मजा कर रहा है या कर रही है, ये आपसे गिर गिरा कर माफी मांगेगा या मांगेगी, क्योंकि इस रिश्ते में उसे आना है, उन्हें आना है और इस रिश्ते में सक्सेस पाना है। तो जिसने आपको अभी इस वक्त धोखा देकर रख रहा है, झूठ बोल रहा है, बातें छुपा रहा है, ब्लॉक करके रख रहा है, आपको रुला रहा है, सता रहा है, तो घबराइए नहीं, बहुत जल्द सच्चाई सामने आएगी, ठीक है? तो कुछ व्यूअर्स आपके साथ चीटिंग और धोखे भी हो रहे हैं, ये किसी और के साथ फन मस्ती मजाक कर रहे हैं, जो इनको लगता है कि वो उनका सोलमेट है, ठीक है? तो कुछ व्यूअर्स आप लोग के साथ गलत भी हो रहा है, ठीक है? मैं लास्ट में निकालूंगी जो धोखा दे रहा है, मैं उनके बारे में देखना चाहूंगी बाबू, है ना? बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आ भी रहे हैं, ठीक है? हम्म, one card please angels, one card please. Success, page of swords के एंजल्स प्लीज गाइड करें। जिसने धोखा दिया है ना, बस गुस्सा मत करना, खुद पर कंट्रोल करना, फिर देखना क्या मिरेकल्स होते हैं। एरिस लियो सैजिटेरियस की एनर्जी बहुत है, बहुत ज़्यादा है, देखिए बहुत ज़्यादा है। वैसे आप सारे साइन के लोग देख सकते हैं, Capricorn, Taurus, Virgo, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, ठीक है।
<clears throat> एज गैप आप लोग में आ रहा है, ठीक है? Pisces, Cancer, Scorpio, Libra, Aquarius, Gemini, ठीक है? लास्ट में मैं फिर से एक बार बोल दूँगी साइन, ठीक है? तो देखो बाबू, रिस बहुत सारे व्यूअर्स आपके रिश्ते में काफ़ी हद तक हीलिंग हो रही है, ठीक है? इस रिश्ते में काफ़ी हद तक हीलिंग हो रही है, लेकिन जिसके साथ धोखा हो रहा है थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, लेकिन सब कुछ बेहतर होगा, ये मैं कह देती हूँ। थोड़ा आपको कंट्रोल करना होगा। यहाँ पे स्ट्रांग एनर्जी है। <clears throat> तो यहाँ पे जिनके साथ धोखा हो रहा है उनके लिए मैं एक कार्ड जरूर लास्ट में निकालूँगी, क्लियरिटी करूंगी, ठीक है? देखिए कुछ व्यूअर्स आप लोग में एज गैप है, ठीक है, लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स आपके आपके रिश्ते में लगभग बहुत हद तक हीलिंग हो चुकी है, ठीक है। <clears throat> देखिए यहाँ पे कुछ व्यूअर्स इस इंसान को इस वक्त आपकी सख्त ज़रूरत है, ठीक है। और देखिए मैं ये भी कहना चाहूँगी, इस पर्सन को पहले अपने काम से मतलब हुआ करता था, अपने काम से आना, अपने काम से जाना, लेकिन आज इस पर्सन को लग रहा है कि जिंदगी थम सी गई है। कार्ड्स दिख रहे हैं आपको, आज जिंदगी जैसे थम सी गई है, आज जिंदगी जिस तरह थम सी गई है, तो ये रिश्ता उन्हें एहसास दिला रहा है कि आप उनके लिए सब कुछ हो, आप वो हो जो इनके लिए आपने बहुत कुछ ठुकराया है, बहुत चीज को इग्नोर किया है, अपनी चाहत को, अपनी भावनाओं को कंट्रोल किया है। इनके लिए आप कुछ भी कर सकते हो, आप इतने खूबसूरत सोल हो। लेकिन आपके पर्सन आपके साथ न्याय जरूर करेंगे, क्योंकि जजमेंट की एनर्जी आई है। थोड़ा इंतजार कीजिए, मैरिज कमिटमेंट भी होगी और आप दोनों का साथ भी होगा, पहले रीयूनियन होगा। देखिए ऑन ऑफ सिचुएशन बहुत रहा है, लेकिन कुछ मजबूरियां भी है, जो कुछ परेशानियां भी है जो इन्हें सोने नहीं दे रही है। लेकिन आपके पार्टनर <clears throat> इस वक्त कहीं ना कहीं आपको बहुत मिस कर रहे हैं बाबू। देखिए जैसे होता है ना, हार्ट टू हार्ट कर, हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन है, मतलब अपने सोल के बिना ये पर्सन हार चुका है, थका हुआ है, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या किया जाए, बट मुझे न्यू बिगिनिंग करना है। मतलब ये पर्सन कहना चाहते हैं आप वो हो जो इनके लिए बहुत कुछ ठुकाया है, इन्हें आपकी प्यार की ज़रूरत है। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके रिलेशनशिप में काफ़ी हद तक हीलिंग हुई है, चीज़ें सही करना चाहते, स्ट्रगल दिख रहा है, प्रॉब्लम्स दिख रहा है, तकलीफें दिख रही है, करियर को लेकर प्रॉब्लम्स है, लेकिन ये पर्सन हर वक्त आप पर नज़र भी रखता है या रखती है। और देखिए तेजी से बढ़ना चाह रहे हैं, रीयूनियन के चांसेस हैं बहुत स्ट्रांग, ठीक है, सक्सेस दिख रहा है, रीयूनियन के चांसेस दिख रहा है, लेकिन ये अब थक चुके हैं, पूरी रात जागते हैं, उन्हें आपसे बात करना है, ऐसा वो सोच रहे हैं। सही पूछिए तो समय जजमेंट की एनर्जी है तो किसी प्रकार का जजमेंट चल रहा है। इस पर्सन को जगाया भी जा रहा है, ये कहा भी जा रहा है कि उनके पार्टनर आप हो, उनके सोलमेट हो, आप, आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन, तो ये डिवाइन अपना काम कर रहे हैं। जितने सारे इशू प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, इनके अपने कर्मों की है, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपको लेकर कुछ डिसीजन लेना चाह रहे हैं और डिसीजन होगा मैरिज और कमिटमेंट को लेकर, क्योंकि इस पर्सन को रिश्ते में सक्सेस चाहिए और बहुत काफी पैशनेट फील कर रही है ये पर्सन, क्योंकि ये रात भर सो नहीं पाते, इंतजार कर कर थक चुके हैं। और देखिए यहाँ पे बहुत ज्यादा रोमांस वाली एनर्जी है, अपने थकावट को भी ये दूर करना चाहते हैं, ठीक है। अब ये आप पर नजर रख रहे हैं, बस उन्हें आपसे मिलना है, यहाँ ट्रैवल भी दिख रहा है। तो बहुत सारे व्यूअर्स इंटीग्रेशन की एनर्जी है, द लवर्स की एनर्जी है, सेलिब्रेशन की एनर्जी, फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, ठीक है। तो यहाँ पे हो सकता है कि आपको पाने के लिए ये पर्सन कुछ झूठ का सहारा भी ले सकते हैं। ये पर्सन आपको पाने के लिए ये झूठ का सहारा भी ले सकते हैं, क्योंकि इस झूठ से वो आपको जीतना भी चाहते हैं, आपको खोना नहीं चाहते हैं। वैसे भी ये बंदा झूठ बोलने में मास्टर है, बात बनाने में मास्टर है, लेकिन उनकी विश आप हो, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूवर्स आपकी रीयूनियन होने वाली है, लेकिन कुछ व्यूवर्स आपको वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पे कुछ व्यूवर्स अगर आपके साथ धोखा और चीट हो रहा है तो घबराइए नहीं। इन्होंने अगर आपके साथ ऐसा किया है, कर रहे हैं, तो वो उनके साथ भी वो घटनाएं घटित तो होंगी। और ये कंट्रोल आपके लिए है कि आप खुद पर कंट्रोल करें, खुद पर विश्वास करें, ऊपर वाला आपके साथ है, ठीक है। तो कुछ व्यूअर्स आपके साथ धोखा हो रहा है और कुछ व्यूअर्स क्या बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर अब जिंदगी से, लाइफ से, प्रॉब्लम से, काम से थक चुके हैं, हार चुके हैं, उन्हें आपके बाहों में आना है, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रीयूनियन हो रही है, सक्सेस दिख रहा है, लेकिन अब मैं कार्ड उनके लिए निकालने वाली हूँ जिनके साथ इस वक्त धोखा और चीट हो रहा है। आपके पार्टनर किसी और को अपना सोलमेट समझ रहे हैं, वो जहां आपके पार्टनर आपको धोखा दे रहे हैं, ये पार्टनर किसी और से मिल रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि वो उनके सोलमेट हैं।
तो कुछ वर्ष आप लोग थोड़ा सावधान रहिए और खुद पर वर्क कीजिए, कंट्रोल कीजिए, पूरी नींद लीजिए, एंजाइटी में मत रहिए। मैं जान रही हूँ बहुत सारे व्यूअर्स कुछ सच्चाई सामने आई है, जिस वजह से बहुत सारे व्यूअर्स आप इस रिश्ते में थक चुके हो, विश्वास आपका खत्म हो चुका है। लेकिन ये रिश्ता खत्म कैसे हो, क्योंकि ये रिश्ता तो डिवाइन ने दिया है, या तो हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन है। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रियूनियन होने वाली है। और यहाँ पे वन मिनट, बहुत सारे व्यूअर्स अगर आपके पार्टनर धोखा और चीट करें, स्लोइंग डाउन है, मतलब वो आएंगे लेकिन स्लो हैं। ये स्लो इसलिए है, मैं बता देती हूँ, ये स्लो इसलिए हो रहा है कि आपको खुद पर कंट्रोल करना है। फिर उसके बाद देखिए ये पर्सन आपके पास कैसे माफी मांगता है, ठीक है। तो मैं आपके लिए निकालना चाहूंगी इस, इस डेक से, जिनके पार्टनर धोखा और चीट कर रहे हैं, ठीक है, आपको लेकर उनकी ट्रू इंटेंशन क्या है, ठीक है। स्लोइंग डाउन और यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स। अगर मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स इनके साथ चीट कर रहे हैं, धोखा दे रहे हैं, स्लोइंग डाउन और धोखे, सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, जस्ट प्लीज गाइड करें उन्हें क्या फील हो रहा है मेरे व्यूअर्स के लिए जो धोखे और चीट कर रहे हैं। प्लीज एंजल्स गाइड करें, क्लियरिटी करें। धोखे और चीटिंग की एनर्जी में क्या कुछ आ रहा है उनकी फीलिंग्स में। Slowing down, seven of swords, जो मेरे व्यूअर्स को धोखा दे रहे हैं, चीजें छुपा रहे हैं, चीजें छुपा रहे हैं। ये चीजें करियर से रिलेटेड भी है, गोल से रिलेटेड भी है, कुछ प्लानिंग है जो फ्यूचर प्लानिंग है, या फिर कोई अगर इनकी लाइफ में है वो चीजें भी छुपा रहे हैं, लेकिन आपको सीने से लगा कर रखा है, ठीक है। The moon की एनर्जी है, समझ, इमोशंस को छुपा रहे हैं, बहुत कुछ छुपा रहे हैं, इमोशंस को छुपा रहे हैं, क्योंकि ये अभी किसी और के साथ है। तो इस वक्त इस पर्सन पे विश्वास नहीं करना है, ठीक है। आप दुआ कीजिए, मैनिफेस्टेशन कीजिए, आपके साथ न्याय होगा, ठीक है। ये पर्सन आपको फिजिकल लेवल पर बहुत ज्यादा आपके करीब आते हैं, जब दिल करता है वो आपकी तरफ आते हैं, क्योंकि यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। ये पर्सन आपकी तरफ आते हैं, जाते हैं। ये पर्सन को आपसे फिजिकल लेवल पर बहुत ज्यादा जरूरत होती है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो एनर्जी दिख रही है, बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ पे इमोशंस को छुपा रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन ये आपको सीने से लगा कर रखा हुआ है। लेकिन इस पर्सन पे इस वक्त आपको विश्वास नहीं करना है, ठीक है। The moon की एनर्जी है, ये मूड स्विंग्स वाली एनर्जी है, लेकिन घबराइए नहीं, थोड़ा कंट्रोल कीजिए, पेशेंस रखिए। इस वक्त चीजें सही नहीं है इस रिलेशनशिप में। इस वक्त आपके साथ चीटिंग हो रही है, बट स्लोइंग डाउन है, काम स्लो हो रहा है, लेकिन सक्सेस भी होगा, रियूनियन भी होगी और ये पर्सन आपसे माफी भी मांगेंगे।
Four of pentacle, seven of swords, the moon की एनर्जी। तो कहीं ना कहीं इस पर्सन पर इस वक्त आपको विश्वास नहीं करना चाहिए, ठीक है। प्यार है, अनकंडीशनल है, इस वक्त स्लो है, तो कहीं ना कहीं ये पर्सन चीजें छुपा रहे हैं, लेकिन आपको सीने से लगा कर रखा है। इनका कुछ पर्पस है, ये जिससे भी जुड़े हो सकता है उनसे करियर हो, बिजनेस हो और पैसा हो, ये भी हो सकता है। उससे रिलेटेड भी ये किसी से रिलेशनशिप जोड़ के रखा है या उनके साथ पार्टनरशिप पे ये काम कर रहे हैं, ये भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन ये पर्सन की गलतफहमी है कि वो उसका सोलमेट है, तो ये गलतफहमी बहुत जल्द दूर भी होगी। आप उनकी सोलमेट हो, लेकिन इस वक्त ये पर्सन आपसे चीजें छुपा रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, चीट कर रहे हैं, मूड स्विंग्स की एनर्जी है। इस वक्त इस पर्सन पे विश्वास करने की जरूरत नहीं है। ये पर्सन सिर्फ आपसे फिजिकली एनर्जी लेता है या लेती है, ठीक है। तो ये है उनके लिए जिनके साथ धोखा और चीट हो रहा है। तो मैं कहना चाहूंगी इस वक्त आपको कंट्रोल करना है, रिश्ता आपका गहरा है, डिवाइन की ब्लेसिंग्स है, थोड़ा सा आप अपने आप पर कंट्रोल कीजिए, सक्सेस मिलेगा, आपके साथ न्याय होगा, लेकिन आपके अंदर एंजाइटी, गुस्सा, निगेटिव थॉट्स नहीं होने चाहिए, इंटेंशन सही होने चाहिए। इस वक्त ये पर्सन आपसे झूठ भी बोल सकते हैं, चीजें भी छुपा सकते हैं, क्योंकि इस एनर्जी में ये पर्सन आपके साथ कुछ सही नहीं कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं मिस जरूर कर रहे हैं, और ये मिसिंग वाली एनर्जी कहीं ना कहीं ये डिवाइन की प्लानिंग है। द मून, द स्टार, ये धोखा और चीट कर रहा है, सीने से लगा कर रखा है, क्योंकि आप वाली बात किसी और में नहीं। तो ये पर्सन आपसे माफी भी मांगेंगे, लेकिन स्लो हैं बाबू, ठीक है। बस अपने आप पर विश्वास कीजिए, ऊपर वाले पे विश्वास कीजिए। तो ये किसकी एनर्जी है बाबू, कमेंट में लिखिएगा, ठीक है। वैसे बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रियूनियन होने वाली है, पर्सन परेशान है आपके, लेकिन इस रिश्ते में उन्हें सक्सेस चाहिए और आप चाहिए। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आ रहे हैं आपसे मिलने, लेकिन उनके प्रॉब्लम्स को भी थोड़ा समझना है, ठीक है। झगड़े फाइटिंग बिल्कुल नहीं करना है। तो ये है जी आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। God bless you, thank you.